Hello everyone, my name is Gaurav. जैसा कि आप सबको पता है, हम यहाँ पर 8th क्लास की जो बुक्स है उसको स्टार्ट कर चुके हैं और यहाँ पर आज हम यहाँ पर फर्स्ट वीडियो लेक्चर्स के अंदर बेसिकली आपके पास जो चैप्टर नंबर वन है Rational Numbers, उसको हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि Rational Numbers क्या होता है, इसकी इंपॉर्टेंस कहाँ पर है और इस सभी चीजों के बारे में देखिए कि इनके साथ साथ कौन कौन से ऑपरेशन परफॉर्म किए जा सकते हैं। देखिए रेशनल नंबर की स्टार्टिंग करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा नंबर सिस्टम के बारे में थोड़ा समझाऊंगा, नंबर लाइन के बारे में समझाऊंगा, ताकि आपको रेशनल नंबर अच्छे ढंग से समझ में आए। तो देखिए सबसे पहले हम स्टार्टिंग करेंगे नंबर लाइन से। यस, नंबर लाइन क्या चीज होती है उसके बारे में थोड़ा इंट्रोड्यूस करूं मैं आपको। तो आपके पास एक ऐसी लाइन होती है जिसके अंदर आप क्या करते हैं, नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं। जस्ट लाइक मैं बात करूं आपके पास तो कुछ इस तरह से आपके पास नंबर लाइन होती है। अब इस नंबर लाइन के अंदर बात करें तो यहां पर आपको क्या देखते हैं, सारे जितने भी नंबर्स होते हैं जिनका आप डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं वो सारे कुछ इसके ऊपर रिप्रेजेंट होते हैं। तो बेसिकली बात करें तो नंबर लाइन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहीं से हमें सारे जो नंबर्स होते हैं वो देखने को मिलते हैं। अब देखिए इस नंबर लाइन के अंदर देखिए सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पर तो आपका जो सेंटर होता है यहाँ पर आपको जीरो दिखता है। क्लियर, नंबर लाइन का सेंटर जो होता है वो आपके पास जीरो दिखता है। ये नंबर लाइन सेंटर से आपके पास इस तरफ चलें तो आपके पास इंफिनिटी तक चलती है, इस तरफ चले तो इंफिनिटी तक चलती है। इंफिनिटी का मतलब हो गया यहाँ पर अनंत, मतलब बेसिकली बात करें ऐसे नंबर जो आपके पास फिनिश नहीं होते। जस्ट लाइक आप यहाँ सोचते होंगे किसी नंबर से नंबर को, तो वो आपके पास क्या होता है कि एक पर्टिकुलर नंबर होता है, लेकिन उससे भी आगे बहुत सारे नंबर्स होते हैं। तो बेसिकली बात करें तो आपका जो नंबर लाइन होती है वो रिप्रेजेंट करती है minus infinity to plus infinity के बीच के नंबर को। यस, बेसिकली बात करूं आपके पास तो यहां पर आपके पास इंफिनिटी होती है और इस तरह बात करें तो यहां पे भी आपके पास क्या होती है, इंफिनिटी देखने को मिलती है। देखिए बेसिकली आपके पास इंफिनिटी मतलब अनंत हो गया यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर आपके पास पॉजिटिव इंफिनिटी देखने को मिलती है, यहाँ पर नेगेटिव इंफिनिटी देखने को मिलती है। ये जो आपके पास लेटा हुआ जो ए दिख रहा है ये आपके पास इंफिनिटी के यहाँ पर सिंबल दिखाता है। मतलब आपके पास यहाँ पे जो नंबर चल रहे हैं वो अनंत तक चल रहे हैं और यहाँ पे नंबर की बात करूं तो इस तरफ भी अनंत तक चल रहे हैं। यस, अब इस अनंत तक चलने वाले नंबर्स के बारे में, इंफिनिटी तक चलने वाले नंबर्स के बारे में बात करूं तो ये जो सेंटर पॉइंट आपको दिख रहा है, इस सेंटर पॉइंट के इस तरफ वाले नंबर्स आपके पास क्या कहलाते हैं, यहाँ पर पॉजिटिव नंबर्स कहलाते हैं। अब इस पॉजिटिव नंबर्स में बहुत सारे नंबर्स हो सकते हैं। जस्ट लाइक देखिए जीरो के बाद आपके पास क्या आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा, इस तरह से नंबर आपके पास चलते रहेंगे। इसके बीच में भी आपके पास कुछ ऐसे छोटे छोटे नंबर्स होते हैं, उनके बारे में देखेंगे। अब देखिए ये जो छोटे छोटे नंबर्स होते हैं, जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पे वन टू थ्री, देन आपके पास फोर, देन आपके पास फाइव, ये जो नंबर्स दिख रहे हैं इनके बीच में भी आपके पास अनंत नंबर्स होते हैं। यस, इंफिनिटी नंबर्स होते हैं। और इन्हीं इंफिनिटी नंबर्स के बारे में हम जब डिस्कशन करते हैं तो उसके अंदर हमारा नाम आता है Rational Numbers का। यस, और इसी नंबर सिस्टम के बारे में हम समझने वाले हैं। क्लियर। अब देखिए यहां पे बात करें तो इसके यहां पर आप लेफ्ट साइड में चलना स्टार्ट करें थोड़ा सा, तो देखिए अभी तक हम कहां चल रहे थे, राइट साइड में चल रहे थे।
अब चले थोड़ा सा लेफ्ट साइड में, तो लेफ्ट साइड में जैसे जैसे हम यहाँ पर चलते रहते हैं तो यहाँ पर हमें मिलते हैं नेगेटिव नंबर, माइनस का वन, माइनस का टू, माइनस का थ्री, माइनस का फोर, माइनस का फाइव, माइनस का सिक्स, इस तरह से हमें नंबर देखने को मिलते हैं। तो बेसिकली आपके पास जो सेंटर नंबर, सेंटर लाइंस होता है, सेंटर पॉइंट होता है, उसके आपके पास राइट हैंड साइड की तरफ चलें तो positive number, left hand side चले तो नेगेटिव नंबर देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से हमें सारे नंबर्स हमें कहाँ देखने मिलते हैं, नंबर लाइन के लिए देखने मिलते हैं। तो ये जो हम रेशनल नंबर पढ़ने वाले हैं, इससे पहले कुछ नंबर लाइन से रिलेटेड जितने भी नंबर्स होते हैं उनको जरा डिस्कस करेंगे। यस, उनको डिस्कस करने के बाद हम रेशनल नंबर तक पहुंचेंगे। और Rational Numbers हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए यहां से आप रेशनल नंबर से स्टार्ट करेंगे तो आगे आपको इरेशनल नंबर्स भी देखने को मिलेंगे, उनके कॉम्बिनेशन देखने को मिलेंगे, उनके बीच में जो ऑपरेशन होता है वो परफॉर्म देखने को मिलेगा। तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए बेसिकली बात करें आपके पास नंबर कहाँ यूज होते हैं, तो देखिए डे टू डे लाइफ में आप जो भी वर्क करें आपके पास नंबर का जो यूज है वो बहुत ज्यादा है। जस्ट लाइक मैं बात करूँ आपके पास आपके जो यहाँ पे टेलीफोन नंबर होते हैं तो वहां पे भी नंबर्स होते हैं। यस, बात करें आप यहाँ पे कोई भी कैलकुलेशन करते हैं मैथमेटिक्स की, जस्ट लाइक मैं बात करूँ आपके पास ट्वेंटी रुपीज है तो वो भी तो एक नंबर ही तो है। आप यहाँ पर कैसे आप यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज को पहचान पाते हैं, उसके ऊपर लिखे हुए नंबर से, उसके ऊपर क्या लिखा होता है, इस तरह से ट्वेंटी लिखा होता है, वो आपको यहाँ पे सिंबल दिखाता है कि वो ट्वेंटी रुपीज का नोट है। या फिर मैं बात करूँ आपके पास फिफ्टी रुपीज का नोट है तो वो आपके पास क्या दिखाता है, इसके ऊपर नंबर लिखा हुआ तभी तो दिखाता है। तो बेसिकली नंबर का तो आपके पास डे टू लाइफ में कहीं पे भी यूज है, कहीं पे भी आप चले जाइए आप हर जगह उस नंबर्स को देख पाएंगे। क्लियर? जस्ट लाइक बात करूँ यहाँ पर तो हम चैप्टर नंबर कौन सा पढ़ रहे हैं, यहाँ पर चैप्टर नंबर वन को डिस्कस कर रहे हैं। तो चैप्टर नंबर वन, ये वन क्या चीज है, ये नंबर ही तो है, और इसी नंबर सिस्टम के अंदर हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं इसको। अब चलते हैं यहाँ पे सबसे पहले बेसिक्स नंबर के ऊपर, बेसिक नंबर से फिर रेशनल नंबर के ऊपर चलेंगे। तो चले बेसिक नंबर के ऊपर, तो देखिए बेसिक्स नंबर क्या कर रहा है यहाँ पर, सबसे पहले है हमारे पास नेचुरल नंबर। यस, इंट्रोडक्शन का पार्ट है, हम इसी तरह चलेंगे। हमारे पास सबसे पहले इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, इंट्रोडक्शन के बाद में आपके पास जैसे जैसे आपके पास चैप्टर, यस, आप अपनी बुक को ओपन करेंगे, बुक को ओपन करने के बाद आपके पास जैसे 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 टॉपिक्स आते हैं वैसे वैसे आपको यहाँ पर एक वीडियो मिलने वाला है। जस्ट लाइक देखिए आपके पास पहला टॉपिक आपके पास वन पॉइंट वन का है तो वन पॉइंट वन का वीडियो मिलेगा, वन पॉइंट टू का है तो वन पॉइंट टू का वीडियो मिलेगा, वन पॉइंट थ्री का है तो वन पॉइंट थ्री का वीडियो मिलने वाला है। क्लियर? इस तरह से वीडियो मिलेगा ताकि आप यहाँ पर अपनी जो स्टडी है वो कंप्लीटली अच्छे ढंग से कर सकें। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? अब देखिए सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पर नेचुरल नंबर के बारे में कि नेचुरल नंबर्स क्या होता है बेसिकली। तो देखिए नेचुरल नंबर के बारे में बात करें तो आपके पास जो नंबर सिस्टम था, यस, उस नंबर सिस्टम के अंदर आपके पास वन से लगाकर इंफिनिटी तक, यस, कहां से बात कर रहा हूं, देखिए बात करें इसी नंबर लाइन के बारे में, तो देखिए आपने नंबर लाइन इस तरह से स्टडी की थी, इस नंबर लाइन स्टडी के अंदर बात करें तो आपके पास सेंटर जो मार्किंग थी वो जीरो थी, उसके बाद आपके पास क्या है वन, देन आपके पास बात करूं यहाँ पर टू, देन आपके पास बात करें थ्री, then four, then five, इस तरह से चल रहा था। क्लियर? अब देखिए इस नंबर लाइन के अंदर बात करें, इस नंबर लाइन के अंदर आपके पास वन से लगाकर इंफिनिटी तक, यस, वन से लगाकर इंफिनिटी तक राइट हैंड साइड के जितने भी नंबर्स होते हैं जिसके अंदर आपको जीरो को नहीं इंक्लूड करना है, इस चीज को जरा ध्यान रखिएगा। यस, इसके अंदर हमें क्या करना है, जीरो को इंक्लूड नहीं करना है। जीरो के अलावा जितने भी नंबर्स होते हैं आपके पास, यस, कौन से वाले, पॉजिटिव नंबर। देखिए पॉजिटिव नंबर भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। पॉजिटिव नंबर, नेगेटिव नंबर दो तरीके होते हैं। पॉजिटिव नंबर वो नंबर्स होते हैं जिनके आगे पॉजिटिव साइन होता है, मतलब प्लस का साइन होता है। नेगेटिव नंबर वो नंबर्स जिनके आगे नेगेटिव मतलब माइनस का साइन होता है यहाँ पर, सिंपल सा। तो देखिए ऐसे पॉजिटिव नंबर्स, यस क्या लिखा है, line, the line increase toward to the right hand इस side from one to infinity. Yes, कहां से लगाना है, वन टू इंफिनिटी तक के बीच के जो नंबर्स होते हैं वो हमारे पास क्या कहलाते हैं, नेचुरल नंबर कहलाते हैं। क्लियर समझ आया यहाँ पर? अब देखिए नेचुरल नंबर को डिनोट कैसे करें हम यहाँ पर, तो नेचुरल नंबर को डिनोट करने का तरीका है आपके पास एन। यस, नेचुरल नंबर को डिनोट करने का तरीका क्या है आपके पास, यहाँ पर एन से है। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? ओके, अब चले यहाँ पर नेक्स्ट आपके पास नेचुरल नंबर तो हमें समझ में आ चुके हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर होल नंबर की, कि होल नंबर्स आपके पास क्या होते हैं। तो देखिए होल नंबर को डिफाइन करने का जो तरीका है वो है आपके पास क्या है, डब्ल्यू। अब देखिए अभी तक आपने क्या किया था, नेचुरल नंबर के अंदर बात करें तो ये आपके पास zero one then two then आपके पास थ्री देन आपके पास हो गया फोर एंड एंड सो ऑन चल रहा है आपके पास। तो अभी तक आपने केवल वन तक के जो नंबर थे उनको ही आपने क्या किया था, लिया था। अब आप क्या करते हैं यहां पर बेसिकली होल नंबर के अंदर आपके पास जो जीरो बच गया था, यस ये जो बेचारा जीरो बच गया था, इस जीरो को भी हम क्या करते हैं, इंक्लूड कर देते हैं। मतलब क्या कह रहा हूं जरा बात करें, ऐसे नंबर का यहाँ पे कॉम्बिनेशन या बात करूं ऐसे नंबर का आप यहाँ पर आप जो इकट्ठा करते हैं जो आपके पास जीरो से कहां चले, इंफिनिटी तक चले। और इंफिनिटी कौन सी बात करें यहाँ पर, प्लस इंफिनिटी तक चले आपके पास, वैसे नंबर्स आपके पास क्या कहलाते हैं, आपके पास होल नंबर कहलाते हैं। देखिए zero one two three four five six, इसमें से कोई भी नंबर उठा लीजिए आप, यहाँ पर होल नंबर होगा। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? इस तरह से नंबर सिस्टम की तरफ बढ़ते हैं। तो चले अब हमारे नेक्स्ट यहाँ पर, तो नेक्स्ट है आपके पास integer numbers. Yes, integer numbers आप देखते हैं यहाँ पर इंटीजर नंबर क्या होते हैं। तो बेसिकली बात करें तो अभी तक हमने क्या किया था, यहाँ पर जीरो को इंक्लूड किया था और बेचारे नेगेटिव नंबर्स थे उनको हमने छोड़ दिया था। यस, तो अब हम क्या करेंगे, उस नेगेटिव नंबर्स को भी हम क्या करेंगे, शामिल कर लेंगे। मतलब हम, हम क्या करेंगे, उसके साथ गैदरिंग करेंगे। तो जब देखिए यहाँ पे बात करें तो आपके पास देखिए अभी तक हम क्या करते हैं, जीरो लिया था, यहाँ पे वन देन टू देन आपके पास बात करें थ्री देन आपके पास फोर देन फाइव, इस तरह से लिया था। देखिए सबसे पहले हमने स्टार्टिंग कहां से कर दी, हमने यहां से की थी कि आपके पास ये जो वन से लेके थे इनको नंबर को इकट्ठा किया था। फिर हमने क्या किया, ये जो जीरो बच गया था इसको इकट्ठा करके होल नंबर बना दिया था। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, बेसिकली इसके आगे वाले जो नंबर है, जो आपके पास नेगेटिव नंबर जिसे आप बोलते हैं, जैसे हो गया माइनस का वन, माइनस का टू, यस माइनस का थ्री, देन माइनस का फोर, माइनस का फाइव, ये जो नंबर रह गए थे इनको भी हम क्या करेंगे, इकट्ठा कर लेंगे इस तरह से। तो जब हम यहाँ पर इनको भी यहाँ पर ले लेते हैं शामिल, तो देन हमारे पास जो नंबर बनते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं, इंटीजर नंबर कहलाते हैं। तो यह क्या लिखा है, the the this line increase toward to both side the starting on the zero to infinity. मतलब आपके पास बोथ साइड आपको जाना है जीरो टू इंफिनिटी तक। जस्ट लाइक देखिए minus one, minus two, minus one, zero, उसके बाद वन टू थ्री फोर, ये सारे के सारे जो नंबर्स होते हैं वो आपके लिए क्या कहलाते हैं, यहाँ पर इंटीजर नंबर कहलाते हैं। क्लियर समझ में आ गया? अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखिए, अभी तक हमने क्या देखा यहाँ पर, आपने देखिए होल नंबर देखा, नेचुरल नंबर देखा और आपने इंटीजर नंबर देखा। ये तीनों नंबर्स एक ऐसे नंबर्स हैं जहां पर हम डेसिमल नंबर जो होते हैं या फिर मैं बात करूं जो फ्रैक्शनल नंबर होते हैं उनको अभी तक यहां पे शामिल नहीं किया। मतलब आपके पास एक परफेक्ट नंबर आपको दिख रहा है, जैसे टू हो गया, जैसे बात करें आपके पास वन हो गया, जैसे वन हो गया, जैसे बात करूं आपके पास टू हंड्रेड हो गया, जैसे आपके पास बात करूं फाइव हंड्रेड हो गया, जैसे बात करें माइनस के सेवन हंड्रेड हो गया। तो इस तरह के जो परफेक्ट नंबर्स होते हैं उन्हीं को ही हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर अपने यहाँ पे शामिल कर रहे हैं। मतलब बात करें यहाँ पर इनके अंदर ले रहे हैं। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर? ओके, अब बात करते हैं यहाँ पर रियल नंबर के बारे में। रियल नंबर क्या होता है? तो रियल नंबर आपके पास नंबर का ऐसा कॉम्बिनेशन होता है यहाँ पर, yes, minus infinity to plus infinity, इसके अंदर आपके पास जैसे भी नंबर्स हैं वो सारे आ जाएंगे। जैसे लाइक आपके पास डेसिमल नंबर हो गया, यस, जैसे कि देखिए हम यहाँ पर डेसिमल नंबर हो गया, यहाँ पर बात करें इरेशनल नंबर्स हो गए, रेशनल नंबर्स हो गए, नेगेटिव नंबर हो गए, पॉजिटिव नंबर्स हो गए, रूट के नंबर हो गए, पाई के नंबर हो गए। जस्ट लाइक बात करें सारे जितने भी नंबर्स है आपके पास, यस, जैसे मैं बात करूं यहाँ पर सिंपल सा, तो आपके पास जो नंबर लाइन थी, यस, इस नंबर लाइन की बात करूं मैं सिंपल सी, तो इस नंबर लाइन की बात करें तो यहां पर आपके पास क्या था, जीरो था, यस, और मैं बात करता हूं यहां पर आपके पास क्या है, वन है। तो क्या हमारे पास रियल नंबर के अंदर इसके बीच के नंबर्स भी आएंगे? बिल्कुल आएंगे। देखिए जीरो और वन के बीच में कौन कौन से नंबर्स होते हैं जरा डिस्कस करें तो आपके पास होता है जीरो पॉइंट वन, उसके बाद करें जीरो पॉइंट टू, देन आपके पास करें जीरो पॉइंट थ्री, देन आपके पास करें जीरो पॉइंट फोर। इस तरह के बहुत सारे नंबर्स आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर? तो ये सारे नंबर्स भी क्या इसके अंदर आते हैं? बिल्कुल। रियल नंबर आपके पास ऐसे कौन नंबर का कॉम्बिनेशन है जिसे हम यहाँ पर आर से दिखाते हैं। अच्छा देखिए इंटीजर नंबर को कैसे दिखाते हैं, यहाँ पर जेड से दिखा रहे थे। क्लियर? रियल नंबर को कैसे दिखाते हैं, यहाँ पर आर से दिखाते हैं। तो रियल नंबर ऐसे नंबर का कॉम्बिनेशन है जहां पर आपको सारे के सारे नंबर्स आपको क्या देखने को मिलता है, एक साथ देखने को मिलता है। अभी तक हम इंटीजर नंबर तक नहीं हुए हैं, यस, यहाँ पे बात करें तो अभी तक हम यहाँ पर आपके जो रेशनल नंबर है उस तक नहीं पहुंचे हैं। अभी तक हम बात कर रहे हैं केवल नंबर सिस्टम की। तो देखिए यहां से आपको एक चीज देखने को मिली है, क्या देखने को मिली जरा उसको देखें यहाँ पर, तो जरा उसको समझते हैं कि आपके पास जो नंबर होते हैं, यस, जो नंबर्स होते हैं वो कुछ इस तरह से देखने को मिलते हैं। यस, इसको जरा समझाऊं यहाँ पर, तो देखिए सबसे पहले आपके पास ये बड़ा गोला होता है, उसके बाद उसका छोटा गोला होता है, उसके बाद इस तरह से होता है आपके पास। क्लियर? अब देखिए आपके पास क्या क्या नंबर्स होते हैं जरा बात करें तो देखिए सबसे पहले आपकी बात करता हूं सबसे पहले रियल नंबर की। यस, मैं बात करूं रियल नंबर की तो आपके पास यहाँ पे रियल नंबर देखने को मिलते हैं। रियल नंबर मतलब बात करें आपके पास सारा नंबर है यहाँ पे, यस, चाहे जिसे नंबर बोलिए आप यहाँ पर, चाहे पॉइंट के बोलिए, चाहे डेसिमल्स के बोलिए, चाहे यहाँ पे इंटीजर बोलिए, चाहे फ्रैक्शंस बोलिए, चाहे आपके पास इरेशनल बोलिए, चाहे रेशनल नंबर बोलिए, सारे के सारे नंबर्स आपके पास इसके अंदर देखने को मिलते हैं सर्कल के अंदर। क्लियर? नेक्स्ट बात करें आपके पास रियल नंबर के बाद बात करूं आपके पास, तो रियल नंबर के बाद आपने कौन से नंबर्स देखे यहाँ पर बात करें तो आपने देखा इंटीजर नंबर। यस, बात करूं तो आपको यहाँ पर कौन से नंबर देखने को मिलते हैं जरा देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर बात करें एक और गोला बनाना पड़ेगा हमें यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर एक बड़ा इस तरह से बना लेते हैं, देखिए यहाँ पर ये आपके पास एक और आ गया और एक और आ गया। क्लियर? और यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे आपने क्या दिया था, यहाँ पर बेसिकली रियल नंबर इसका नाम दे दिया था। क्लियर? उसके बाद बात करें आपके पास तो आपके पास नेक्स्ट कौन से नंबर होते हैं, इंटीजर नंबर होते हैं। इंटीजर नंबर्स में क्या होता है, माइनस इन्फिनिटी लेके प्लस इन्फिनिटी के बीच के जो भी नंबर्स होते हैं वो सारे नंबर्स आते हैं। लेकिन इनके अंदर एक प्रॉब्लम्स है, इनके अंदर आपके पास डेसिमल नंबर्स नहीं आते हैं, आपका जो फिक्स नंबर्स होते हैं वही इंक्लूड होते हैं। तो बेसिकली बात करें तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे इंटीजर नंबर देखने को मिलेगा। यहाँ पर यस, यहाँ पे कौन से नंबर देखने को मिलेंगे, इंटीजर नंबर देखने को मिलेंगे। अब इंटीजर नंबर्स के अंदर भी बात करें आपके पास तो आपको दिखते हैं होल नंबर, यस, जिसके अंदर हम केवल जीरो से लेके आपके पास क्या करते हैं, इन्फिनिटी तक के नंबर्स को देखते हैं। तो बेसिकली आपको क्या देखने को मिलता है, होल नंबर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा, बेसिकली बात करें तो आपके पास होल नंबर आ जाएंगे। क्लियर समझ आ गया? और जो सबसे अंदर बैठा ना ये वाला जो बॉक्स गोला, इसके अंदर आपके पास क्या आएगा, यहाँ पर इस सर्कल के अंदर तो बेसिकली नेचुरल नंबर आएगा। यस, क्या आने वाला है यहाँ पर, तो यहाँ आपके पास आ गया, यहाँ पर नेचुरल नंबर आ जाएंगे। क्लियर समझ आ रहे हैं यहाँ पर? तो इस तरह से आपके जो नंबर्स होते हैं वो डिविजिबल होते हैं। क्लियर? तो बेसिकली सबसे बाहर जो आपके पास यहाँ पे सर्कल दिख रहा है उस सर्कल के एरिया में, यस, उस सर्कल का जो प्रॉपर यहाँ पर दिख रहा है उसके अंदर आपके पास क्या दिखते हैं, बेसिकली बात करें रियल नंबर दिखते हैं, फिर नेक्स्ट आपको इंटीजर नंबर दिखते हैं, फिर उसके अंदर आपके पास होल नंबर दिखते हैं, और सबसे लास्ट में आपको क्या दिखते हैं, नेचुरल नंबर दिखते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा किस तरह से देखना है। क्लियर? अब बात करते हैं हम यहाँ पर Rational Numbers की कि Rational Numbers kya hote hai। तो बेसिकली Rational Numbers को हम यहाँ डिफाइन करते हैं किससे, क्यू से डिफाइन करते हैं। अब देखिए Rational Numbers वो नंबर्स होते हैं जिनको आप यहाँ पे फ्रैक्शन फॉर्म में लिखते हैं। फ्रैक्शन फॉर्म में लिखने का मतलब क्या है, यहाँ पर फ्रैक्शन नंबर कौन कौन से होता है, जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पर टू बाई थ्री, जस्ट लाइक बात करें फोर बाई सेवन, जस्ट लाइक बात करें यहाँ पर एट बाई नाइन, जस्ट लाइक मैं बात करूं यहाँ पर टू बाई, यस, यहाँ पे बात करें टू बाई सेवन। तो इस तरह से जो नंबर्स आपको देखने को मिलते हैं ये सारे क्या होते हैं, यहाँ पर Rational Numbers होते हैं। मतलब ऐसे नंबर जिनको आप यहाँ पर, यहाँ पर बात करें फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखते हो, यस, ये फ्रैक्शनल फॉर्म ही तो है आपके पास, तो इस फॉर्म में लिखते हैं तो उनको बोलते हैं हम यहाँ पर Rational Numbers. क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? तो देखिए number which we can be represent by the rational P by Q form. Yes, कौन से फॉर्म में होनी चाहिए, पी बाय क्यू फॉर्म। अब देखिए ये जो फॉर्म दिख रही है ना आपको यहाँ पर, इसको क्या बोलते हैं, बेसिकली बात करें तो इसको पी बाय क्यू फॉर्म बोलते हैं। मतलब बेसिकली बात करें तो आपके पास जो ऊपर बना हुआ है उसको पी बोलते हैं और नीचे बने वाले को क्या बोलते हैं, यहाँ पर क्यू बोलते हैं। तो basically P by Q form बोलते हैं। क्लियर? जिसके अंदर बात करें तो ऊपर वाला आपके पास क्या कहलाता है, बेसिकली न्यूमरेटर कहलाता है। यस, बात करूं यहां पर तो ऊपर वाला क्या कहलाता है, न्यूमरेटर कहलाता है। नीचे वाले की बात करें तो ये आपके पास क्या कहलाता है, डिनोमिनेटर कहलाता है। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? तो आपके पास ऊपर वाला न्यूमरेटर, नीचे वाला क्या होता है यहाँ पर, डिनोमिनेटर होता है। क्लियर? ओके। अब देखिए यहाँ पर जो आपने ये पी बाय क्यू फॉर्म लिखी ना, इस तरह से इसके अंदर जो Q होता है, यस, अब ये Q क्या चीज है, तो देखिए आपके पास जो डिनोमिनेटर होता है, जस्ट लाइक मैं बात करूं, ये जो डिनोमिनेटर आपको नजर आ रहा है, ये डिनोमिनेटर मतलब आपके पास जो Q है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको जरा समझते रहिएगा क्योंकि ये आगे आने वाले क्वेश्चंस के अंदर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल करने वाली है। अब ये Q चीज क्या चीज होती है, तो Q आपके पास होता है यहाँ पे डिनोमिनेटर, ये डिनोमिनेटर आपके पास जीरो नहीं होना चाहिए। यदि ये इन केस डिनोमिनेटर जीरो हो जाता है देन उस केस के अंदर आपके पास जो नंबर है वो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। यस, वो नंबर आपके पास क्या चला जाएगा यहाँ पर, या तो इन्फिनिटी चला जाएगा या एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो आपको नंबर को क्या करना पड़ता है, एग्जिस्टेंस देनी पड़ती है, और नंबर को एग्जिस्टेंस देने के लिए आपके पास q does not equal to zero होना चाहिए। यस, एग्जिस्ट करने का मतलब नहीं होने का मतलब क्या होता है यहाँ पर, इन्फिनिटी नंबर चला जाना, इन्फिनिटी चला जाना। तो इसलिए हम यहाँ पर q को जीरो नहीं कर सकते। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? तो देखिए यहाँ पर वेयर, देखिए यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है जो इंपॉर्टेंट लाइन है बहुत ज्यादा, where p and q are both are the integer, but but यहाँ पर देखिए क्या लिखा है यहाँ पर, but q does not equal to आपके पास क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। Either q and p, p and q are the terminating और the its recognition, recognising. Clear? In the set of the rational number and natural number the whole numbers and the integer number include. मतलब यहाँ पे नेचुरल नंबर ले सकते हैं, इंटीजर नंबर ले सकते हैं, होल नंबर ले सकते हैं। क्लियर? लेकिन यहाँ पे जो q है वो जीरो नहीं होना चाहिए। और जब हम किसी नंबर को p बाई q के फॉर्मेट में लिखते हैं, मतलब बात करें यहाँ पर इस तरह के फ्रैक्शन रेट फॉर्म में लिखते हैं, यहाँ पर आपके पास न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के फॉर्मेट में लिखते हैं, तो ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं, बेसिकली Rational Numbers बोलते हैं। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? ओके, जस्ट लाइक देखिए यहाँ पर बहुत ज्यादा एग्जांपल लिख रखे हैं और मैंने भी आपको यहाँ पर बहुत सारे एग्जांपल दे दिए हैं। क्लियर? तो इससे हम क्या बोलते हैं, रेशनल नंबर बोलते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि रेशनल नंबर किसे कहते हैं। क्लियर? अब देखिए यहाँ पर इसको नंबर लाइन के अंदर कैसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है, ये सारी चीजें हम यहाँ पर देखेंगे। तो आने वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बेसिकली इन सभी चीजों के बारे में समझेंगे और इनके बीच में जो ऑपरेशन परफॉर्म होता है। अब ये ऑपरेशन क्या चीज है बेसिकली, तो ऑपरेशन का मतलब होता है यहाँ पर addition, subtraction, multiplication, divide. Yes, इनकी जो ऑपरेशन की जो प्रॉपर्टीज होती है, इन सारी प्रॉपर्टीज को हम देखने वाले हैं। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.